दोस्तों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel veterinary medicine review में। दोस्तों आज मैं आप सभी को cliner के बारे में बताने वाला हूँ। ये virbac india का एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। ये दवा बहुत काम की है। आपको इस दवा के बारे में मैं आज सब कुछ बताऊंगा और इस दवा का उपयोग आप गाय, भैंस, घोड़ा, ऊंट, कुत्ता, बकरी, भेड़ यानी जो भी जानवर हैं, छोटे बड़े सभी जानवरों में आप इस दवा को यूज़ कर सकते हैं, लगा सकते हैं। और सबसे ज़्यादा समस्या होती है इस दवा को किस तरह से लगाया जाए, ये आप लोगों को सही से नहीं पता होता है। तो आप ऐसे लगाते हैं कि इसका हंड्रेड परसेंट आउटपुट आपको नहीं मिल पाता। तो मैं आपको इसके बारे में बता दूंगा कि किस तरह से आप लगाओगे तो आपको इसका सौ परसेंट आउटपुट मिल जाएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में जो बगल में बेल आइकन आता है उसे प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों अब बात शुरू करें आपके virbac के, के इस cliner की। तो ये काफ़ी साइज़ में आता है, ये पाँच एम एल का पैक है और ये सिंगल डोज सिंगल यूज़ में जो लाया जाता है वो वही पैक है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें जो इसका मेन जो सबसे प्रमुख घटक है वो है साइपरमेथ्रिन। साइपरमेथ्रिन एक मैन मेड पेस्टिसाइड है, यानी आप इस दवा को अपने जानवर के शरीर पर जो भी बाह्य परजीवी हैं उनको ख़त्म करने के लिए उपयोग में लाते हैं। बाह्य परजीवी मतलब जू, चीचड़, किलनी, मक्खी, चमोकन या फिर किसी घाव में कीड़े पड़ गए हों, उन सभी को ख़त्म करने के लिए जो बाहर से आपके जानवर के शरीर पर लगे हुए हैं उनको ख़त्म करने के लिए आप इस दवा को यूज़ में लाते हैं। और हाँ, अगर आप इस दवा को लगा रहे हैं तो आप थोड़ा सा बचा के लगाइएगा कि आपके आंखों में ना लग जाए या फिर किसी भी सेंसिटिव पार्ट पे, शरीर के किसी भी सेंसिटिव पार्ट पे ना लगे। और जब आप इसको लगा लें तो तुरंत साबुन से हाथ धुल लें। तो अब आपको मैं बता देता हूँ कि किस तरह से आपको इस दवा को लगाना होता है आपके जानवर को। तो ये जो पाँच एम एल का पैक है, पाँच एम एल का पैक आप तीन से चार लीटर पानी में मिला सकते हैं, या फिर अगर छोटे जानवर हैं तो एक लीटर में आप एक से दो एम एल पानी में दवा आपको मिलाना होता है। एक लीटर में दो, एक से दो एम एल दवा को मिलाना होता है। मतलब जितने पानी में आपके जानवर के शरीर पे यह दवा पूरी तरह से लग जाए आप उतना ही पानी उपयोग में लें। इस दवा को लगाने के पहले आप अपने जानवर के मुंह में जो जाबा होता है वो लगा सकते हैं, या फिर छोटा करके बांध दें जिससे घूम के वो चाटे ना, क्योंकि चाटेगा तो थोड़ा सा वो ऑफ फीड होगा।
तो जब आप दवा को लगाएंगे तो इतना देखिएगा कि जानवर इसको चाटे नहीं। तो इस दवा को पहले आप अपने जानवर को बांध दीजिए। बांधने के बाद में इस दवा को जिस जिस पानी में मिलाए हैं उस उसको लेके सूती कपड़े से सूती कपड़े से लेके आपके जानवर के शरीर पे इसको छपछपाना होता है। मतलब इस तरह से लगाइए कि उसके शरीर पर ही ये जो दवा है रहे। मतलब अगर आप नहलाएंगे तो आधा उसके शरीर पर रहेगा, दवा जो है वो आधी बह जाएगा। तो पूरा उसका ध्यान रख के ही आप इस दवा को लगाएं। मतलब कि आप कपड़े से छपछपाएं आपके जानवर के शरीर पे। उसके बाद में कुछ टाइम तक वैसे ही छोड़ दें जिससे उसके शरीर पे दवा जो है वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए, उस पर ठीक है, सूख जाए। उसके बाद में जब सूख जाए अच्छे से दवा आपके जानवर के शरीर पे भिन जाएगी, उसके बाद आप अपने जानवर को अच्छे से दो तीन बार साफ़ पानी से रगड़ के नहला दीजिए। नहलाने के बाद आपके जितने भी बाह्य परजीवी, जू चीचड़ किलनी जो भी लगे हुए होंगे वो सब के सब साफ़ हो जाएंगे। और इतना करने के बाद आप जो आपका जानवर जहाँ पे बांधा जाता है वहाँ पे भी वो प्रभावित कर देंगे। जो बाह्य परजीवी हैं वो छोड़ के भगेंगे तो वहीं पे ही रहेंगे ना। तो आप इसी दवा को दो लीटर पानी में मिला के जहाँ पे आपका जानवर बांधा जाता है वहाँ पे भी छिड़काव कर दें। तो सारे के सारे जो बाह्य परजीवी आपके होंगे, जो चीचड़ किलनी मक्खी जो भी सो होते हैं वो सब के सब भाग जाएंगे। और सस्ती है दवा, आपको बीस रुपये में आराम से मार्केट में मिल जाएगी, चौबीस एम आर पी है इसकी। तो यही था आपका वीडियो, कैसी लगी ये वीडियो कमेंट करके आप बता सकते हैं। और ना इस दवा को लगाते समय थोड़ा सा देखिएगा कि आंखों में ना जाए, आपके जानवर के कान में ना जाए। तो यही था आपका वीडियो। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।